नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। RPSC first grade political science के सिलेबस में पहला जो सिलेबस दिया हुआ है, जिनके आधारित परीक्षाएँ हो चुकी हैं, नया कोई सिलेबस आएगा तो उसमें जो परिवर्तन होगा वो देखा जाएगा। उस सिलेबस के अनुसार हमारे राजनीति विज्ञान विषय में कुछ विचारक दिए हुए हैं, जिसमें पाश्चात्य राजनीतिक विचारक और भारतीय राजनीतिक विचारक दोनों शामिल हैं। हम कोशिश कर रहे हैं शुरुआत करने की विचारकों से, ताकि विचारकों से संबंधित जितने भी विचार हैं, जितने भी उनके सिद्धांत हैं, जितनी भी उनकी रचनाएँ हैं और जितना भी उनका योगदान है राजनीति विज्ञान विषय में किसी भी तरीके से, उसको हम कवर कर सकें, ताकि उनमें जो प्रश्न बने हम उन्हें परीक्षा में अच्छे से हैंडल कर सकें। तो कोशिश यही रहेगी कि सबसे पहले हम विचारकों को शुरू करें। देखिए, आपके western Political thought या थिंकर्स कह लीजिए, इसके अंतर्गत आपके जो विचारक हैं मुख्यतः प्लेटो है। तो प्लेटो से संबंधित हम सारी चीज़ों का अध्ययन करेंगे। साथ ही आप जो पहले से जुड़े हुए वो जानते हैं कि हम one liner भी आपको देते हैं, तो one liner भी प्लेटो से संबंधित नए तरीके से आपके सामने शामिल किए जाएंगे। ठीक है, पहले प्लेटो के बारे में अध्ययन करेंगे कि प्लेटो का दार्शनिक राजा क्या था, प्लेटो का परिचय क्या है, उनका न्याय का सिद्धांत क्या था, ठीक है, किस प्रकार से उन्होंने शासन को बताया, दासता से संबंधित क्या उनके विचार थे, सब कुछ कवर करेंगे। फिर हम अरस्तु को ले लेंगे, अरस्तु के बारे में भी इसी प्रकार से इनका परिचय ले लेंगे, इनकी अध्ययन पद्धतियाँ ले लेंगे, है ना। जिस भी प्रकार से इन्होंने राजनीति विज्ञान में जो भी योगदान दिया है, चाहे इनकी रचनाएँ हों, चाहे इनके राजनीतिक सिद्धांत हों, चाहे शासन संबंधित सिद्धांत हो, राजा के लिए कोई इनका विशेष तरीके से कोई दिया हुआ वाक्य हो, उसको हम शामिल करेंगे। मैकियावली के बारे में, मैकियावली की रचनाएं, मैकियावली की परिचय, समझ गए आप मेरी बातें, मतलब इन विचारकों से संबंधित हम सारी चीज़ें कवर करेंगे। देखिए, इसमें प्लेटो है, अरस्तु, मैकियावली, हॉब्स, लॉक, रूसो, बेंथम, मिल और मार्क्स, ये आपके western Political thought से रिलेटेड हैं, जिनकी संख्या कितनी हो जाती है टोटल नौ हो जाती है। तो नौ तो आपके पाश्चात्य राजनीतिक विचारक हैं, इनसे संबंधित प्रश्न तो परीक्षा में आते हैं, ये तो कंफर्म है, लेकिन उन प्रश्नों को हम आपको पहले तो कंप्लीट इसका दे देंगे, कंप्लीट पढ़ा देंगे। इसके बाद में आपको one liner देंगे जो आपको एकदम शॉर्ट तरीके से चीज़ों को याद करने में मदद देते हैं, जैसे हम पहले भी one liner देते आए हैं परीक्षाओं के लिए। ठीक है, आप समझते हैं जो भी जुड़े हुए हैं, और जो नहीं जुड़े हैं ना, पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Political science विषय से यदि आप first grade की तैयारी कर रहे हैं, करना चाहते हैं तो। दूसरा हम चलते हैं इसमें, देखिए Indian Political thought वाला अपना पार्ट आएगा जिसको हम कवर करेंगे।
तो देखिए, इसके अंतर्गत यदि हम देखते हैं तो वही बात हम करेंगे कि भाई इसके अंदर कौटिल्य है, तो कौटिल्य से संबंधित कौटिल्य के क्या-क्या सिद्धांत हैं, कौटिल्य किस प्रकार से राज्य के बारे में कहता है, कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र जो ग्रंथ है उसके बारे में हम बातचीत करेंगे, सप्तांग सिद्धांत के बारे में बातचीत करेंगे, कौन-कौन सी नीति इन्होंने दी, कौटिल्य के क्या उपनाम थे, क्या इनकी रचनाएं थी, सारा कवर करेंगे। इसी प्रकार दादा भाई नौरोजी के बारे में हम पढ़ेंगे कि दादा भाई नौरोजी ने किस प्रकार के अपने विचार दिए, धन निष्कासन का सिद्धांत उनका काफ़ी पूछा जाता है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। महात्मा गांधी जी के बारे में तो विस्तृत अध्ययन आप करते आए हैं और इस विषय के अंतर्गत भी हम इनको लेंगे कि इनकी कौन-कौन सी रचनाएं हैं, क्या इनके दर्शन हैं, सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, जिस भी प्रकार के विचार इन्होंने दिए हैं जो हमारी परीक्षा से संबंधित हमें इंपॉर्टेंट लगेंगे, हम उनको अपने वीडियो नोट्स में शामिल करेंगे। फिर अरविंद घोष को लेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को लेंगे, जवाहरलाल नेहरू जी को लेंगे और राम मनोहर लोहिया जो लोहिया जी को लेंगे। तो राम मनोहर लोहिया जी का आपने किसी भी तरीके से चौखंबा सिद्धांत पढ़ा हो, सप्तक्रांति पढ़ी हो, इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। जवाहरलाल नेहरू का जो भी योगदान है, जो भी इनकी रचनाएं हैं, उसको भी हम लेकर चलेंगे, ठीक है। जो भी जिस भी प्रकार का इनका राजनीतिक या लोकतंत्र के लिए जो इनके विचार थे उनको हम कवर करेंगे। भीमराव अंबेडकर जी के जितने भी विचार थे, चाहे उनकी परिचय से लेकर रचनाओं से लेकर इनकी योग्यताओं के बारे में, इनकी शिक्षा के बारे में, इनके राजनीतिक जितने भी सामाजिक राजनीतिक विचार थे उनको हम कवर करेंगे। अरविंद घोष के भी इसी प्रकार से हम कंप्लीट जीवन परिचय से लेकर उनके जो सिद्धांत हैं उनको इन वीडियो नोट्स के माध्यम से कवर करेंगे। तो दोस्तों, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल पर हैं तो राजनीति विज्ञान से संबंधित जो भी आपके मित्र हैं उनको यहाँ पर इनवाइट ज़रूर करें। काफ़ी दिनों से राजनीति विज्ञान के बारे में वीडियोस आ रहे हैं और आते रहेंगे, ठीक है। जो सेकंड ग्रेड की एसएसटी से तैयारी करना चाहते हैं वो भी इस चैनल पर निराश होके नहीं जाएंगे, उनके लिए भी मैं रणनीति बना रहा हूँ किस प्रकार से तैयारी की जाएगी। तो शुरुआत हम कर रहे हैं विचारकों से। देखिए, विचारक पढ़ना बहुत आवश्यक होता है क्योंकि बहुत सारे सिद्धांत, बहुत सारी पुस्तकों के नाम, बहुत सारे इनसे संबंधित आ, क्या कह सकते हैं उनको, कथन हमें परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जिन्हें हमें कवर कर लेना चाहिए समय रहते ही। तो इनकी टोटल संख्या कितनी हो गई? टोटल संख्या इनकी हो गई नौ तो आपके Western है, प्लस में सात आपके ये हैं, क्या कहते हैं, भारतीय राजनीतिक विचारक। तो टोटल विचारकों की संख्या हो गई सोलह। तो सोलह के सोलह विचारकों को हम अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से इनके बारे में one liner तैयार करेंगे। प्रश्न कहीं से भी पूछा जाए, आना चाहिए हमारे पढ़े हुए में से, चाहे हम कहीं से भी अध्ययन कर रहे हों। ये एक विद्यार्थी की कोशिश होनी चाहिए। एक सही तरीके से रणनीति से हम चलेंगे। आपका तुलनात्मक राजनीति है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है, राजनीतिक सिद्धांत है, जिनके बारे में मैंने काफ़ी वीडियोस पहले भी डाले हुए हैं सिंपल लैंग्वेज में, और उनको मॉडिफाई करके आप तक लाया जाएगा। तो इस वीडियो को जितना लाइक कर सकते हैं करें, जितना शेयर कर सकते हैं करें, और चैनल पर बेल आइकन दबा के रखें, क्योंकि आपके लिए जो वीडियोस आएंगे उनका नोटिफिकेशन आपको मिलना बहुत ही ज़रूरी है, ताकि समय रहते आप अपने नोट्स भी तैयार कर सकें, समय रहते आप कंसेप्ट को क्लियर भी कर सकें, और समय रहते आप परीक्षा के लिए एक मजबूत दावेदार बन सके, तैयारी कर सकें। तो इन्हीं सारी बातों के साथ में इस वीडियो नोट में इतना ही। ये अपना कुछ दिनों का मैंने रूपरेखा आपको दे दी है। one liner मैं जैसे भी आपको देता रहूँगा देता रहूँगा, मिक्स्ड करके topics को मिक्स करके देता रहूँगा। राजनीतिक सिद्धांत, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, तुलनात्मक राजनीति, हमारे देशों से विदेशों से संबंध, जितने भी हमारे अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे उनसे संबंधित one liner आपको मिलते रहेंगे, और ये कंप्लीट जो आपके topics हैं ये कवर साथ-साथ होते रहेंगे। तो इसीलिए चैनल पर जुड़ जाइए। और टेलीग्राम चैनल की बात ऐसी है कि मेरा टेलीग्राम चैनल मेरा सिस्टम ख़राब होने की वजह से वो रिकवर नहीं हो पा रहा है, कुछ मेल आईडी इशू है। अगर वो रिकवर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर वो रिकवर नहीं होता है तो कुछ ही दिन में मैं नया टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको दे दूंगा, जिस पे जुड़ जाइएगा, ताकि आपको नोटिफिकेशन और इन सारी चीज़ों नोट्स वोट्स मैं वहाँ पे प्रोवाइड करवा सकूँ। तो वीडियो नोट देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अपनी तैयारी में जुड़ जाइए, मैं जितनी मदद कर सकूँगा आपकी मदद करूँगा। Thank you so much.